News room live sponsored by Chandragupta academy, top floor, Rama Govind palace, Rewa.
नमस्कार, विन्ध्या टाइम्स में आपका स्वागत है। प्रदेश के दिन भर की चार बड़ी खबरों के साथ आपके बीच हाजिर हुए हैं। सबसे पहले Madhya Pradesh की पहली खबर। Madhya Pradesh के आयुष चिकित्सकों को जबरदस्त झटका लगा है। नेशनल हेल्थ मिशन ने 600 से ज़्यादा चिकित्सकों को की सेवाएँ समाप्त करने का फरमान जारी कर दिया है। इसके मुताबिक मतलब ये मुसीबत के समय काम आए थे जो आयुष चिकित्सक थे। 23 मार्च को इन्हें जब कोविड के समय इनकी सेवाएँ लेनी शुरू की गई थी, इनकी संख्या 600 के आसपास थी और अब ये आदेश जारी कर दिया गया है। आदेश 23 मार्च को जारी किया गया था, जो 1 अप्रैल से लागू हो गया। ये वे आयुष चिकित्सक हैं जिन्होंने कोरोना जैसे कठिन काल में प्रदेश को अपनी सेवाएँ दी। जानकारी के मुताबिक इन आयुष चिकित्सकों ने दो साल तक ओपीडी संभाली, मरीजों के टेस्ट, ट्रीटमेंट, कोरोना सेंटर और वैक्सीनेशन से लेकर आइसोलेशन तक पूरी ज़िम्मेदारी के साथ काम किया था। शुरुआत से ही इनकी नियुक्ति अस्थायी थी, लेकिन समय के मुताबिक इसे बढ़ाया गया। अब जब कोविड का खतरा कम हो गया तो उनकी सेवाएँ समाप्त की जा रही हैं। दूसरी ओर विशेषज्ञों का कहना है कि स्वास्थ्य विभाग में बड़ी संख्या में पद खाली हैं, इसलिए इन चिकित्सकों को संविदा नियुक्ति दे दी जाए और सेवाएँ जारी रखी जाएँ। इससे उनके परिवार का भरण पोषण होता रहेगा। वहीं इस मामले पर अब प्रदेश भर के चिकित्सक विरोध प्रदर्शन का मन बना चुके हैं, उनकी रणनीति भी तैयार हो रही है। कोरोना के समय इनकी नियुक्तियां हुई थी और इन्हें उम्मीद थी कि जब दो साल देश भर में जो संकट रहा, प्रदेश में संकट रहा, उस समय वो सरकार के साथ खड़े रहे तो शायद आगे इनको सरकार एडजस्ट करेगी, किसी तरह से स्थायी कर देगी, लेकिन परिस्थितियां इनके खिलाफ हुई। आज एक अप्रैल से आदेश जारी हो गया है। दूसरी खबर की बात कर रहे हैं, माफिया के खिलाफ तमाम अभियान और सख्ती के बाद भी मिलावट का खेल नहीं रुक रहा है। ताज़ा मामला जबलपुर का है। जबलपुर में मसालों में ज़बरदस्त मिलावट की जा रही थी। यहाँ पेड़ों के डंठल पीसकर सूखे मसाले बनाए जा रहे थे। खाद्य विभाग की टीम ने एक फैक्ट्री पर छापा मारकर मिलावट का खेल पकड़ा है। मसालेदार और चटपटे भोजन की चाहत में आप जो मसाले इस्तेमाल कर रहे हैं, अपनी खाद्य सामग्रियों में मिला रहे हैं, वो जानलेवा साबित हो सकते हैं या फिर आपकी सेहत बिगाड़ सकते हैं। ऐसी एक मसाला फैक्ट्री को क्राइम ब्रांच रांझी यानी जबलपुर का मसला है, छापा मारकर मिलावटी मसालों का खुलासा किया है। जबलपुर में भी मिलावटखोरों के खिलाफ प्रशासन और पुलिस का अभियान फिर से शुरू हो गया है। रांझी इलाके में स्थित रिझाई इंडस्ट्रियल एरिया में एक ऐसी फैक्ट्री पकड़ी है, नकली मसाले बनाए जा रहे थे। अब देखना है इस पर क्या कार्रवाई होती है, प्रशासन क्या कार्रवाई करता है। फिलहाल फैक्ट्री को सील कर दिया गया है। तीसरी खबर की बात करते हैं, नए वित्तीय वर्ष के पहले ही दिन Madhya Pradesh के बिजली उपभोक्ताओं को जोरदार झटका लगा है। एमपी में बिजली के दाम भी बढ़ गए हैं। 8 अप्रैल से बिजली दो दशमलव छः चार फीसदी महँगी हो जाएगी, यानी अप्रैल का बिल बढ़ा हुआ आएगा। Madhya Pradesh विद्युत विनियामक आयोग ने बिजली कंपनियों के प्रस्ताव को मंजूरी दे दी है। डीजल, पेट्रोल और रसोई गैस के दाम लगातार बढ़ रहे हैं। महँगाई की जो स्थिति है आम जन समझ रहे हैं।
Madhya Pradesh की जनता को बिजली का भी अब जोरदार झटका सरकार ने दे दिया है। विद्युत नियामक आयोग ने Madhya Pradesh में वित्तीय वर्ष 2022-23 के लिए नई बिजली दरों का ऐलान कर दिया है। आयोग ने आदेश जारी कर दिया है। हालांकि बिजली कंपनियों ने आठ दशमलव सात एक फीसदी बढ़ोतरी का प्रस्ताव दिया था, लेकिन आयोग ने महज दो दशमलव छः चार फीसदी बढ़ोतरी को मंजूरी दी है। प्रति यूनिट आठ से बारह पैसे की बढ़ोतरी हो जाएगी, यानी एक और महंगाई का झटका Madhya Pradesh को मिल गया है। अगली खबर की बात करते हैं, Madhya Pradesh के पंचायत और निकाय चुनाव। इस पर तमाम लंबे समय से चर्चाएं चल रही थी, कभी विपक्ष पर आरोप, कभी स-, कभी सत्ता पक्ष पर आरोप, फिर कोर्ट में मामला जाना। पूरी प्रक्रिया इस तरह से उलझ गई कि अब विशेषज्ञ ये बता रहे हैं कि ये जो चुनाव हैं गांव की सरकार के और शहर की सरकार के, ये चुनाव अब विधानसभा चुनाव के बाद ही हो पाएंगे, यानी 2023 के विधानसभा चुनाव के बाद पंचायत और निकाय चुनाव होंगे। बार बार ये भी आरोप लग रहे हैं कि सरकार खुद अभी निकाय चुनाव नहीं चाहती है। चुनाव में कम वक्त बचा है, यानी विधानसभा चुनाव में कम वक्त बचा है, उसके पहले इन चुनावों से सरकार के खिलाफ भी माहौल बन सकता है। जिस तरह की परिस्थितियां हैं, तमाम ज्वलंत मुद्दे हैं, रिजर्वेशन का मसला फंसा है, रोटेशन परिसीमन का मसला फंसा हुआ है, अदालत में ओबीसी रिजर्वेशन का सियासी दाव भी उल्टा पड़ चुका था सरकार के लिए। ऐसे में अब ये लगभग साफ हो चुका है कि निकाय और पंचायत चुनाव अगले साल यानी विधानसभा चुनाव 2023 के बाद ही हो पाएंगे, यानी कि 2024 में पंचायत और निकाय चुनाव होंगे। और 24 में लोकसभा चुनाव है तो क्या लोकसभा चुनाव के बाद होंगे या उसके पहले होंगे, सब में असमंजस की स्थिति बनी हुई है। तो ये थी प्रदेश के दिन भर की चार बड़ी खबरें। ऐसी तमाम खबरों के लिए आप बने रहिए Vindhya Times के साथ। बहुत बहुत धन्यवाद।
News room live sponsored by Chandragupta academy, top floor, Rama Govind palace, Rewa.